देखिए, वो कहते हैं ना कि हीरे की पहचान जो है जौहरी जानता है, और वही काम वही किरदार महेंद्र सिंह धोनी करते आ रहे हैं। उनके अंडर में जब भी कोई यंग टैलेंट जाता है तो उसको निखारना कैसे है और फिर उसकी टीम इंडिया में एंट्री कैसे होती है, हमने कई मर्तबा देखा है इसी फ्रेंचाइजी से होते हुए। Hello and welcome to one cup cricket. One cup cricket में आज दो बड़ी टीमों की चर्चा होगी कि IPL रिटेंशन के बाद ये पेपर पर कैसी नजर आ रही है और इनकी ऑक्शन में क्या स्ट्रेटेजी होने वाली है। और बड़ी टीमें कहने का मतलब है शायद आप समझ ही गए होंगे क्योंकि ये पांच बार टाइटल विनर है। हम बात कर रहे हैं Mumbai Indians और Chennai Super Kings की, और इस पर ज्यादा बात करने के लिए हमारे साथ हैं मेरे सहयोगी दोस्त Amit सिन्हा एंड Gantavya. Amit के साथ स्टार्ट करते हैं। Amit, इतनी सारी र्यूमर्स थी इस टीम को लेकर, इतना सारा रायता फैला हुआ था, लेकिन जिस तरीके से मुंबई ने इन सारी चीज़ों को समेट कर जो इनके आलोचक थे, जो पीछे पीठ पीछे बातें कर रहे थे, उनको जो करारा जवाब दिया है, उस पर तो देखिए आपका जो भी व्यू ऑफ पॉइंट है वो बनता है। साथ ही में हम ये भी जानना चाहेंगे जो रिटेंशन हुआ है उसको लेकर आप क्या रेटिंग देना चाहेंगे।
शुक्रिया Anupam, और सही बात कही आपने कि बहुत एक अजीब सीज़न बीता था मुंबई के लिए। They finished last on the points table, पर उससे भी बुरी बात ये थी कि कहीं ना कहीं फैंस का ट्रस्ट लूज कर दिया था उस टीम ने, कैप्टनसी को लेकर जो भी हुआ। लेकिन एक थोड़ा उनको फ़ायदा मिला जिस तरह से टीम का परफॉर्मेंस वर्ल्ड कप में रहा, इंडियन टीम का परफॉर्मेंस, जहाँ पर rohit sharma, जसप्रीत बुमराह, सूर्य कुमार यादव, hardik pandya, सबका कंट्रीब्यूशन बहुत बड़ा रहा। और उसके चलते कहीं ना कहीं मुझे लगा कि वो थोड़ा जो भी इशू हुआ था मुंबई की कैप्टनसी को लेके वो बैक बर्नर पर चला गया और उस that allowed them to you know start afresh. और उसके बाद जिस तरह से उन्होंने वो वीडियो डाला जहाँ पर सारे बड़े नाम, पांच बड़े नाम जो है एक साथ आकर कॉन्ट्रैक्ट साइन कर रहे हैं मुंबई के लिए, वो दिखाता है कि they have been able to get all the players on the same page. And most importantly, जिस तरह से uh, हमने सैलरी ब्रेकडाउन भी देखा है, Jasprit Bumrah getting 18 CR, fantastic news for me as a Jasprit Bumrah fan. I think he deserves even more as a brilliant cricketer. Uh, पर yeah, getting him 18 CR, uh, rohit sharma slightly lesser, and then even getting Tilak uh, Varma. So looks like a very well thought out uh, retention. And most importantly, it's a retention that puts the faith back in the fans कि ये चारों खिलाड़ी आपको अगले सीजन में भी दिखेंगे and they are going to you know put all their best efforts together. और एक चीज़ जो मैं uh, कहना चाहूँगा कि जो अनाउंसमेंट किया है already that hardik pandya would be leading the team again in 2025, that's also a big thing, क्योंकि they have not left any room for speculation uh, going into the auctions, oh sorry, going into the uh, season. So everyone knows, although there was always a, a consideration for Surya Kumar Yadav for becoming the India captain and then rohit sharma of course World Cup winning captain, but they have not let any of that affect their decision. Hardik pandya कप्तान रहेंगे 2025 में और अब फिर से टीम उनके इर्द गिर्द घूमेगी। So lovely retention policy. Very happy with even Tilak Varma getting a nod ahead of you know some other cricketers like maybe Ishan Kishan and some other uncapped names. और शायद वो इसलिए हुआ क्योंकि तिलक वर्मा अपनी बैटिंग के साथ बहुत मैच्योर बैटिंग करते हैं और उसके साथ साथ थोड़ी स्पिनिंग स्पिन भी लाते हैं। He is a decent enough bowler if if they require a few overs out of him. So for me I think that's a very good retention. I will give it a nine nine out of ten and very excited to hear what Gantavya has to say, क्योंकि uh, Gantavya का फैन बेस कहता है कि वो बहुत होमवर्क करके लाते हैं। So let's see what Gantavya, what homework has Gantavya done on this.
Thank you Amit. I think MI के साथ क्या होता है बहुत बार कि ड्रामा uh, जो है उनके सर अराउंड और जो हाइप है उसके वजह से वो शेयर नेगोशिएशंस में क्या अचीव करे बहुत बार छुप जाता है। आप एक बार बस उनकी लाइनअप देखिए, जसप्रीत बुमराह फॉर 18 करोड़, जब के के और डीसी ऋषभ पंत और श्रेयस अय्यर जैसे प्लेयर्स को उस अमाउंट में नहीं रख पा रहे, आप undoubtedly the best T twenty I bowler in the world को uh, बस 18 करोड़ में रख रहे हैं, which is phenomenal. In Hardik Pandya you have an absolute unicorn who can bowl 130 plus and who can hit sixes, who can वो एंकरिंग रोल भी बहुत अच्छा कर सकते हैं, जैसे हमने गुजरात टाइटंस के लिए देखा था। अगेन टू उनको 18 करोड़ भी नहीं देना और 16.3 में रिटेन करना। सूर्या कुमार यादव मेरे हिसाब से तो best T twenty batsman in the world है अभी के हिसाब से, क्योंकि ना ही बस उनकी एक यूनिक बैटिंग स्टाइल है और उनके पास सक्सेस है, बट लॉन्ग टर्म सक्सेस है, सीजन आफ्टर सीजन उन्होंने अच्छा किया है। Rohit Sharma 5 time IPL winning captain, हालाँकि उनकी बैट के साथ उस तरीके से परफॉर्मेंस नहीं रही है, पर इंडिया के लिए उन्होंने फिर भी अच्छा परफॉर्मेंस किया है। उनकी पोटेंशियल टैलेंट वगैरह की कोई डाउट नहीं है। And to just have that presence in the dressing room.
As as a player भी एक बार जीत चुके हैं, एज ए प्लेयर भी एक बार जीत चुके हैं, तो उनके अगर झोली में देखें तो छह ट्रॉफी हैं कुल मिलाकर।
हाँ, एग्जैक्टली। सो 6 टाइम, हाँ, उनसे ज्यादा कोई IPL नहीं जीता है, तो दैट टाइप ऑफ पेडिग्री पूरे IPL हिस्ट्री में आपको कहीं नहीं मिलती है।
जी
एंड उनका फाइनल पिक भी जो है तिलक वर्मा, लास्ट सीजन जब उनके टॉप ऑर्डर बैटर्स इर्द गिर्द गिर रहे थे, फॉल्टर हो रहे थे, तब वो और नेहल वधेरा ऐसे दो बैटर्स थे जो क्राइसिस से बार बार टीम्स को निकाले जा रहे थे। उन्होंने दो सीजन में थ्री फिफ्टी, सॉरी नमन धीर, अ, उन्होंने स-, तिलक वर्मा ने पहले दो सीजन में थ्री फिफ्टी प्लस रन बनाए।
जी नमन धीर
लास्ट सीजन उन्होंने और एक माइलस्टोन तोड़ा जो कि 400 प्लस का था, एंड आई थिंक 500 प्लस वाला जो माइलस्टोन है वो इस साल काफी इजीली टूट सकता है। तो I am very excited, like Amit I will give them a solid 9 out of 10।
जी बिल्कुल। और देखिए मैं भी आप लोगों ने चूंकि हमने Amit को भी सुना और हमने आ, क्या कहते हैं Gantavya को भी सुना, तो यहाँ पे कोई भी काउंटर अटैक नहीं दिखाई दे रहा। उसका मतलब ये है कि हम सभी जो है, हमारी जो सोच है, जो हमारा पॉइंट ऑफ व्यू है, वो Mumbai Indians का जो रिटेंशन हुआ है उसको लेकर बहुत सहमत है, क्योंकि उन्होंने रिटेंशन ही ऐसा किया है। सबसे बड़ी बात, मैं फिर भी इस बात पर जोर देना चाहूँगा कि पिछले साल जितनी चीज़ें घटी, जिस प्रकार से आपको फैन बेस को लेकर जो नुकसान हो रहा था, जिस प्रकार की बूइंग देखने को मिल रही थी और जो प्राथमिकताओं को लेकर जो बात आ रही थी, टीम के खिलाड़ियों के बंटने को लेकर जो बात आ रही थी, उसके बावजूद अगर आप एक ऐसा रिटेंशन करते हैं जहां पर आपने सामने वाले जितने भी आपके आलोचक थे उनके मुंह पर ताला लगा दिया और आपने ये संदेश दिया कि हम अभी भी एकजुट हैं। और यहाँ पर आप ये देखिए, जो रिटेंशन हुआ है उसमें rohit sharma थर्ड नंबर पे हैं, मतलब 16.35 आपने hardik pandya को दिया, 16.35 आपने सूर्य कुमार यादव को दिया और उसके बाद 16.30 में आपने एक ऐसे प्लेयर को रख लिया जिसको लेकर सारे लोग क्यास लगा रहे थे कि शायद इस टीम के कैप्टन होंगे, शायद इस टीम के कैप्टन होंगे। लेकिन यहीं पर फिर मुंबई का मैसेज आता है कि नहीं, ये टीम अभी भी वही टीम है जो पांच बार की चैंपियन है। मुझे लगता है इस बात की तारीफ करनी होगी कि किस तरीके से इस फ्रेंचाइजी ने इन सारे मसलों को सॉल्व किया और ये सारे वो प्लेयर हैं जो आपके मैच विनिंग प्लेयर हैं, इनका किरदार बड़ा तय है। हम जब कोई नए प्लेयर लेते हैं, रिटेंशन करते हैं या कोई अनकैप प्लेयर रहता है, तो कई बार हमें मालूम नहीं होता कि इनका रोल क्या है, लेकिन ये सारे प्लेयर अपने रोल को बखूबी जानते हैं और इस टीम के साथ सालों से खेलते आ रहे हैं। और आखिर में ऐसा अगर रिटेंशन होता है तो जाहिर सी बात है मैं भी इस रिटेंशन को 9 पॉइंट देना चाहूँगा। अब बढ़ते हैं अगले सेगमेंट की ओर। अगले सेगमेंट की बात करें तो हम सभी जानते हैं कि यहाँ पर हम बात करते हैं कि ऑक्शन में इनकी स्ट्रेटेजी क्या होने वाली है। Gantavya आपके साथ ही स्टार्ट करना चाहूँगा। मुंबई के पास कितना पर्स बचा हुआ है और उसके हिसाब से इनकी जो प्लेयर्स होंगे वो कौन-कौन से होंगे जिन पर इनकी नज़रें होंगी, जो उनके टारगेट पर होंगे।
एमआई के पास अब अगर आप पांच सुपरस्टार्स रिटेन करेंगे तो पैसे तो लगेंगे और उनके पास 45 करोड़ बचे हैं बस, जो कि सेकंड लीस्ट है ऑक्शन में। But again more than worth it, क्योंकि उनके टीम के पांच स्टार्टिंग प्लेयर्स तो फिक्स्ड है। और बखूबी ये भी है कि उन्होंने कितने बॉक्सेस ऑलरेडी टिक किए हैं। उनके पास ऑलरेडी ओपनर्स है, उनके पास ऑलरेडी एक पेस ऑलराउंडर है, डेथ बॉलर है, न्यू बॉलर है। तो एक जो चीज़ की कमी है उनके रिटेंशन से वो है एक स्पिनर की। और अगेन उनको I think second tier picks के लिए तो सेटल करना ही पड़ेगा, जैसे कि आ, हमने अल्लाह गजनफर की पिछले एपिसोड में भी बात करी थी। नूर अहमद एक बहुत इंटरेस्टिंग पिक है मेरे हिसाब से, बट I don't think वो उनके बजट में फिट होगा, क्योंकि जीटी के लिए उन्होंने जितना अच्छा परफॉर्म किया, जीटी भी काफ़ी एक्साइटेड होगी उनको रिटेन करने के लिए। एक प्लेयर लेकिन अगर अगर उनको मिल जाए ना वापस तो आई थिंक उनको कोई नहीं हरा सकता इस सीजन वो है युजवेंद्र चहल। उन्होंने वानखेड़े में आप उनका परफॉर्मेंसेस देखेंगे तो तेरह विकेट सात इनिंग्स में और फॉर सम रीजन चहल की डिमांड ऑक्शन में कम ही रहती है इवन तो वो IPL के highest wicket taker of all time है। एक
बट मुझे लग रहा है मुझे लग रहा है Gantavya इस बार बहुत ज़्यादा डिमांड होने वाली चहल की।
हर बार ऐसा ही लगता है और हर बार वो होता नहीं है तो अगेन आई थिंक मुंबई को सतर्क रहना चाहिए अगर अगर वो ऑप्शन खुले। बट ऑक्शन डायनामिक्स पे बहुत मैटर करेगा कौन प्लेयर पहले आ रहा है कौन प्लेयर बाद में आ रहा है जिसके हिसाब से एम आई एम आई के टारगेट्स काफ़ी डायनामिक रहेंगे इस बार मेरे हिसाब से।
नहीं। Amit क्या कुछ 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 पुराने प्लेयर्स की वापसी हो सकती है? जैसे चूँकि टीम ने एक संदेश भी दिया है कि हम अभी यूनाइटेड हैं एक साथ खड़े हैं तो अगर मैं इस चीज़ को देखूँ और चूँकि लखनऊ ने उधर से अगर मैं देखूँ तो कुणाल पांड्या को रिलीज़ कर दिया हालाँकि वो इस बार बहुत बड़े प्राइस टैग पे नौ या दस करोड़ पे नहीं जाएँगे but he is also one of the player जो एक अंडररेटेड ऑलराउंडर भी हैं। तो क्या या, या फिर आप श्रेयस गोपाल की बात करें जो मुंबई से पहले खेल चुके हैं उन्होंने जितने समय खेला बहुत डिसेंट परफॉर्मेंस रहा है कोई बहुत मैजिकल स्पेल नहीं डाला है बट क्या कुछ प्लेयर्स की वापसी हो सकती है? क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि इस बार का जो ऑप्शन होने वाला है उसमें हमें कई खिलाड़ियों का घर वापसी यानी कि रीयूनियन दिख सकता है।
नहीं, कृणाल पांड्या का नाम बहुत सही लिया आपने, पर उससे पहले मैं एक बात ये कहना चाहूँगा कि एक जो सही घर वापसी हुई है वो है महेला जयवर्धने की। Mark Boucher did not create a good team. The last seasons, this season's Mumbai team, आप उसको पेपर पे अगर देखेंगे, इन पाँचों नामों के अलावा जो इंडियन नाम है उनके अलावा आपको कोई ऐसा प्लेयर दिखेगा नहीं जिसमें आपको भरोसा होगा, खासकर कि फॉरेन प्लेयर्स की बात कर रहा हूँ मैं। Luke Wood, Mohammad Nabi, Romario Shepherd, Tim David, these I mean this nothing against these players, but जिस तरह के खिलाड़ी हमें आदत है मुंबई में देखने की और जिस तरह के खिलाड़ियों ने उनको ट्रॉफीज जिताई है, चाहे वो मिचेल जॉनसन की बात करें, लसित मलिंगा की बात करें, कायरन पोलार्ड की बात करें, ट्रेंट बोल्ट की बात करें, उनके सामने ये ये नाम बिल्कुल सही नहीं दिख रहे थे। और इसीलिए I am just hoping that अब Mahela Jayawardene, now that he has you know just 45 CR, he uses them, utilizes that budget uh, wisely. और बिल्कुल अग्री विद Gantavya, युजवेंद्र चहल आ गए तो nothing works better for Mumbai. But at the same time I also feel वो जो फास्ट बॉलर्स है, जसप्रीत बुमराह का सपोर्ट कौन करेगा? जोफ्रा आर्चर तो नहीं करेंगे, ये तो पक्की पक्की बात है, पर उसके अलावा कौन सा गेंदबाज है? uh, आपने घर वापसी की,
नहीं शायद गंतम करवा दे कोई भरोसा नहीं। गंतम क्या आ सकते हैं Jofra Archer?
I don't think उनका बजट अलाउ करेगा।
<laughs>
और
चलिए
बट पर आपको
और IPL
we are on the same page
क्या नहीं
auction rules भी अलाउ करेंगे कि नहीं क्या पता क्योंकि जिस तरीके से उनकी इंजरी रही है।
नहीं नहीं पर आपको पर आपको ये लगता है कि इस बार जोफ्रा आर्चर के लिए बिडिंग बहुत ज़्यादा होगी, क्योंकि जिस तरह से उनके साथ एक्सपीरियंस रहा है एमआई का, It is quite possible कि उनके लिए बिडिंग उतनी ज़्यादा ना हो। हालाँकि एमआई उनके लिए जाएगी या नहीं, ये मुझे नहीं पता। पर हैविंग सेड that last कुछ महीनों में जो भी परफॉर्मेंस हमने देखी है आर्चर की अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया खास करके अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं। But having I am not going there I am not going there in fact I would rather like Trent Boult to come back to this side because आप मिशेल मैक्लेनाघन देख लीजिए मिचेल जॉनसन देख लीजिए Mumbai has always had one good left arm pacer that has won them the trophy. और ट्रेंट बोल्ट एकदम उस मोल्ड में ही है, उसी तरह के you know जिस जो उन्होंने ऑलरेडी काम किया हुआ है मुंबई के लिए। आई वॉज़ वेरी सरप्राइज जब उनको वापस नहीं लिया था 2022 के ऑप्शन में। बट चूँकि अब ट्रेंट बोल्ट ऑप्शन पूल में है I would like to see him back और इंडियन नाम तो उनके लिए सॉरी जी बताइए Gantavya.
आपने सॉरी आपने लेफ़्ट आर्म पेसर की बात करी तो मुझे एक और नाम याद आया। लेफ़्ट फ़ील्ड पीक है थोड़ा बट फजल हक फारूकी, क्योंकि ये मत भूलिए एमआई की दो और टीम्स है जो वर्ल्ड स्टेज में खेलती है, जो कि है एमआई एमिरेट्स और एमआई केप टाउन और एमआई एमिरेट्स के लिए इस बार फजल फजल हक फारूकी ने कुछ सत्रह विकेट्स लिए। आई थिंक वो टूर्नामेंट के हाईएस्ट विकेट टेकर भी थे। एंड वो बजट के लिए भी बहुत अच्छे रहेंगे एमआई के तो I think that would be a very strong pick also
जी, मैं मेरे मुझे लग रहा था कि मैं अभी भी देख रहा हूँ कि शायद कुछ प्लेयर को ये वापस पिक कर सकते हैं, जैसा आपने ट्रेंट बोल्ट की वापसी की, बट मुझे लगता है कि शायद देखिए एज वाला फैक्टर यहाँ पर उतना है नहीं, मुझे लगता है ट्रेंट बोल्ट में अभी भी काबिलियत है कि वो दो साल तो खेल ही सकते हैं। अगर आप बहुत लंबे समय के लिए देखना चाहते हैं तो शायद आपको मार्को जेंसन जैसे प्लेयर भी पिक कर सकते हो जो इसी स्क्वाड का, इसी टीम का, इसी फ्रेंचाइजी का हिस्सा रह चुके हैं। हालाँकि बीच में वो सनराइजर्स हैदराबाद में चले गए थे, लेकिन अब उनको भी रिलीज कर दिया गया, तो वो भी एक अच्छी डील हो सकती।
आपको यंग पेसर्स चाहिए तो नुवन तुषारा पे क्या ख्याल है? क्योंकि I think again sling arm action बहुत लोग उनको सेकंड मलिंगा बुलाते हैं। आज उन्होंने न्यूजीलैंड के अगेंस्ट टी ट्वेंटीज में एक बहुत ही ब्यूटीफुल और सिंगिंग यॉर्कर भी फेंका तो उनकी डिमांड भी ऊपर चल रही है। एमआई के प्लेयर थे।
Yes I would just say that मुझे तो लगा जिस तरह से उन उनको पिछले सीज़न में बहुत चांसेस मिले और हमेशा हमेशा ख़राब शुरुआत रही।
Amit, Anupam, क्या लगता है?
तो maybe it's no doubts on the players capabilities पर आप आप जब IPL में खेलते हैं, एक बहुत बड़ा फैक्टर आ जाता है how you deal with the crowd pressure और मुंबई के उसमें जब इतना, इतनी सारी क्राउड्स आपका नाम ले रही होती है they are waiting for you to deliver वहाँ पर अगर आपकी पहली बॉल वाइड चली जाती है, उसके बाद वो ग्राफ गिरता ही रहता है। सो, मेरे को तुषारा के साथ ये थोड़ा इशू दिखा। गुड बॉलर आज जैसा आपने बोला।
आज उन्होंने एक्चुअली फ़र्स्ट बॉल में विकेट ली तो मे बी मे बी उन्होंने भी ये बात रियलाइज़ करी है।
बिल्कुल बिल्कुल। खूबसूरत यॉर्कर जो एकदम ऐसा लगा लेग स्टंप पे जाएगी पर फिर ला, लास्ट मोमेंट पे स्विंग हो गई। बहुत बेहतरीन बहुत बेहतरीन यॉर्कर था बट मुझे नहीं लगता Thushara is something someone Mumbai will go back to.
ऑफ़ स्टंप उड़ाने की। वही।
But uh, but yeah, Krunal Pandya, Trent Boult, some of these names, even for that matter, Marco Jansen, Gerald Coetzee.
Indian नामों में तो अगेन नमन धीर सबसे पहले ध्यान में आते हैं क्योंकि लास्ट सीजन जैसे कि हमने कहा क्राइसिस से बार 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 बचाया बट चूंकि वो इतना अच्छा परफॉर्म कर चुके हैं मेरे हिसाब से उनकी बिडिंग बिडिंग प्राइस काफ़ी ऊपर जा सकती है। एक जो लेफ्ट फील्ड अनकैप्ड पिक होगा जो मैं पर्सनली उनका फ़ैन हूँ वो है क्वेना मफाका जो कि साउथ अफ्रीकन यंग पेसर थे क्योंकि मैंने जब अंडर 19 वर्ल्ड कप देखा था साउथ अफ्रीका में ही वॉज अनप्लेएबल चाहे उनकी पेस हो लाइन लेंथ पे कंट्रोल हो उनके बाउंसर यॉर्कर सब घातक थे he can swing the ball also again last season ऐसे भी बहुत रन पड़ रहे थे वानखेड़े पे और उनको जब चांसेस मिले थोड़ा क्राइसिस भी चल रहा था गलत समय पे भी बॉलिंग दिया गया और काफ़ी प्रेशर की बात है।
बिल्कुल, मैं मैं भी यही नाम लेने वाला था। वो वही बिल्कुल सही कहा Amit ने, वो ऐसे समय पर आए ही थे जहाँ पर मुंबई के लिए कुछ भी ठीक नहीं हो रहा था।
एग्जैक्ट हाँ वही।
फिर मैं मैं एक बात यहाँ पर ऐड करना चाहूँगा, जहाँ तक रिटेंशन हो चुका है आप, लेकिन जो ऑप्शन की बात है तो मुझे अभी भी लगता है कि जो मुंबई का जो स्काउट टीम है वो one of the best scouting team है और वो पूरे ग्लोबल लेवल पे टैलेंट जितने भी होते हैं उनको खंगालते रहते हैं। और एमफाका भी उनकी उनकी एक ऐसी खोज है जो अंडर 19 वर्ल्ड कप में जैसे Gantavya ने बताया, मैंने भी कुछ मैचेस देखे थे और वाकई में उनको खेलना बड़ा मुश्किल था। लास्ट सीजन जो हुआ वो हुआ, बट मुझे लगता है कि शायद यहाँ पर आपको भरोसा जताने की ज़रूरत है अपने उन प्लेयर्स पे जिनको आप स्काउट करके लेकर आए हो। हालांकि आप पर्स के हिसाब से या आप, आपको जो कोर आपको रिटेन करना था उस वजह से ज़रूर ये प्लेयर चले गए, बट ये शायद इनकी वापसी हो सकती है।
और ऐसी क्योंकि स्काउटिंग की आपने बात बोली एक स्पिनर जो Amit ने पिछले एपिसोड में बोला था वकार सलामखिल अगेन I L T twenty में सत्रह विकेट्स अमेजिंग परफॉर्मेंस अफगानिस्तान के रेडार में भी आ गए वो। तो अगर मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इनके फ्रंटलाइन ऑप्शन हो मे बी वो हसरंगा और चहल जैसे प्लेयर्स प्राइमरी ऑप्शंस होंगे बट मुंबई की क्योंकि इतनी स्ट्रॉन्ग स्काउटिंग नेटवर्क है और कम पर्स है तो ये लेफ्ट फील्ड पिक्स पे अगर मुंबई जाएगी तो हम सरप्राइज नहीं हो।
मैं जो एक चीज़ देखने में, एक सेकंड, एक before we move to this other team, एक चीज़ जो मैं देखने में इंटरेस्टेड हूँ बहुत ज़्यादा वो ये है कि जो कायरन पोलार्ड का रोल था जिसके लिए वो टिम डेविड को लाए थे, जो बिल्कुल गलत गया उनके लिए, वो उसके लिए वो कौन लाएंगे, किसको लाएंगे?
जी बिल्कुल, चलिए अब इसी के साथ ठीक है
क्योंकि you need that sort of a big hitter at the end of your innings. Hardik Pandya was that big hitter probably 5 years ago, but we, and of course that uh, power multiplied when he had Pollard and Krunal Pandya alongside him. पर वो रोल कौन फुलफिल करेगा जो कायरन पोलार्ड करते थे? I I I see no reason why Kieron Pollard is coaching and not playing, क्योंकि अगर आप अगर उनके सीपीएल की परफॉर्मेंसेस उठाकर देख लेंगे, he is still hitting them out of the park very easily. तो
भाई, भाई राशिद खान को पांच छक्के कौन मारता यार, आप खुद ही बताओ ना यार।
ऐसे ट्वेंटी में भी उन्होंने काफी अच्छा खेला था तो इट्स नॉट जस्ट लाइक कि
मैं मैं ये चर्चा हमारी पहले भी हुई है, टिम डेविड के साथ कंपैरिजन हुआ था, बट मैंने कहा था यार टिम डेविड तो आसपास है ही नहीं, आप पांच छक्के राशिद खान को मार देते हो।
तो वही बताइए, आप मुझे बताइए कि आपके नज़रिए में based on the amount of money that they have who are some of the biggest hitters right now in the world who Mumbai can target for that particular position at number five, number six?
मुझे लगता है ये Gantavya बेहतर बता पाएंगे क्योंकि ये रिसर्च करके बैठे होंगे।
हाँ होमवर्क होमवर्क Gantavya.
दिक्कत वही है कि जैसे ही बड़े नाम्स की बात आती है, सिक्स हिटर्स की बात आती है, वो इतने रेयर कमोडिटी है कि उनके प्राइसेस बहुत ऊपर चले जाएंगे। एक नाम है भी जो वो टारगेट कर सकते हैं वो है Ashutosh Singh. Last year P B K S के लिए उन्होंने काफ़ी इम्प्रेस किया। एक नाम जो और है मेरे जहन में, वो बिग हिटर तो नहीं है ये, बट बिग हिटिंग की पोटेंशियल ज़रूर रखते हैं, वो है Angkrish Raghuvanshi. Last year K K R के लिए उन्होंने काफ़ी इम्प्रेस किया और स्काई उनका लास्ट पिक था के के आर से।
बट Gantavya अंग्रिश रघुवंशी को अगर आप देखें तो वो स्ट्रोक ज़्यादा खेलते हैं, हालांकि उनमें काबिलियत है, उन्होंने लास्ट सीजन ही दिखाया है।
I agree, हाँ,
बट मुझे अभी भी लगता है कि अगर हम कैरॉन पोलार्ड जैसे प्लेयर्स की अगर हम बात करें, बिल्कुल बिल्कुल
बट वो 19 साल के Anupam, बात वही है कि वो उनका गेम मोल्ड, क्योंकि उन्होंने सिक्स हिटिंग एबिलिटी दिखाई, ऐसा नहीं है कि वो नहीं दिखाई। But anyway I think Ashutosh would be the preferred pick.
मैंने बिल्कुल मैं इस बात से सहमत हूँ। Ashutosh एक अच्छा एग्जाम्पल है, बट मुझे लगता है कि पंजाब ने उनको, पंजाब पे तो खैर बात करना छोड़ दीजिए, पता नहीं क्यों रिटेन नहीं किया ऐसा प्लेयर, वो भी uncapped player आप रिटेन नहीं किए,
नहीं नहीं it's it's quite possible that he didn't want to be retained. देखिए, मैं ये भी मानना कहना एक बेनिफिट ऑफ डाउट देना चाहूँगा uh, कि क्योंकि Shashank Singh also initially reports came that he did not want to be retained, he wanted to be in the auction pool, क्योंकि वहाँ पर ऑफ कोर्स उनको ज़्यादा पैसा मिल सकता है।
हो सकता है।
तो यहाँ पर शायद थोड़ा मैं बेनिफिट ऑफ डाउट देना चाहूँगा पंजाब को, पर एक नाम मैं और डालना चाहूँगा,
हाँ। चलिए चलिए ये ऑडियंस में छोड़ देता मैं मैं कहता हूँ इसका जवाब ऑडियंस को देने देते हैं। बहुत सारे नाम आएंगे, बड़े इंटरेस्टिंग जवाब होने वाले हैं।
ये भी बात है।
ये ये क्वेश्चन हम ऑडियंस के साथ छोड़ते हैं और मूव करते हैं एक और टीम के साथ जिसकी चर्चा तो होनी ही होनी है, लेकिन बहुत सारे सवाल भी उठ रहे हैं कि भाई ब्रांडिंग को लेकर एक बड़ा प्लेयर आप जोड़ सकते थे जिसके साथ आप फ्यूचर देख सकते थे, रचिन रविंद्र। और मुझे थोड़ा सा शौक हुआ कि आप शिवम दुबे के साथ चले गए, आपने रचिन रविंद्र को नहीं लिया। बहरहाल इस पर थोड़ा डिस्कस करेंगे हम, लेकिन हम बात करेंगे सबसे पहले कि भाई रेटिंग क्या दी जाए जो इस प्रकार के रिटेंशन हुए हैं। आप आप वापस से, मुझे ऐसा लग रहा था कि शायद रविंद्र जडेजा ही होंगे जिनको 18 करोड़ मिलेंगे, लेकिन ऋतुराज गायकवाड़ को 18 करोड़ दिए जाते हैं, जिससे लगता है मुझे कि एक मैसेज भी आता है कि शायद अपने आप कप्तान नहीं बदलने वाले हैं, इनमें आप फ्यूचर देख रहे हैं। तो इस पर भी हम बात करेंगे, लेकिन रेटिंग क्या देंगे Amit आप चेन्नई के जो रिटेंशन हुए हैं उसको लेकर?
देखिए वही है, they they gone in the Chennai way. एक एक कल्चर और एक की सब बहुत सारी बातें होती है चेन्नई की, और वो इसीलिए होती है। आपको पता है कि एक एक चैंपियन टीम कैसे रिएक्ट करेगी एक ख़राब सीजन के को लेकर। कोई बड़ा चेंज नहीं हुआ। Ruturaj will continue to captain, Ravindra Jadeja will continue to keep his place, ms Dhoni of course as the uncapped player, वहाँ पे बहुत बड़ा एडवांटेज मिला है वहाँ पर उनको अनकैप प्लेयर के तौर पर लाने में।
बट या आई मीन कुछ ज़्यादा सरप्राइजेस थे नहीं, जैसा कि आपने बोला कि रचिन रविंद्रा और डेविन कॉनवे, मैं तो I was always leaning towards Devon Conway, but मुझे लगता है वो आर टी एम इन इन्हीं दोनों प्लेयर्स में से किसी पर यूज़ होने वाला है। Pathirana, Theekshana also I was a little curious, but again Pathirana जो स्किल लाते हैं that is you know little more rare than what Theekshana brings to the table. तो <clears throat> in all it's it's a proper nine out of ten retention, कोई इसमें हम खोट ज़्यादा निकाल नहीं सकते हैं। और of course as I said कि the fact that they got MS Dhoni for four C R, that's that's you know that's not going to happen in any other league, any other place. So yes, they have that to thank for.
जी बिल्कुल, मतलब आपने अगर ऋतुराज गायकवाड़ को 18 करोड़ रुपए दिए हैं तो इससे आ, इसके हम बाद में बात करेंगे कि कुछ प्लेयर्स के दरवाजे बंद हो जा रहे हैं, क्योंकि बहुत सारी चर्चाएँ हो रही हैं कि हम विकेट कीपर बल्लेबाज जो देख रहे हैं पंत के रूप में, आप ये सोचिए कि अब जो बजट बचा है या जो पर्स बचा है उसके हिसाब से उनके लिए भी दरवाजे बंद हो रहे हैं। बहरहाल अगर मैं खुद बात करूँ जो रिटेंशन की है चेन्नई ने, वो काफ़ी अच्छी और जैसा होता है उनका हमेशा कि थोड़ा कोर रखा हुआ है, और जो प्लेयर्स पिछले कुछ साल से जिनको धोनी खुद ग्रूम करते आ रहे हैं, खासकर जब हम शिवम दुबे की बात करते हैं, उनको रिटेन किया है। पथिराना को आपने तेरह करोड़ रुपए में रोक लिया है, जो कि एक यंग पेसर हैं और मिडल ओवर्स में या फिर अगर आप डेथ की बात करें तो बहुत ही घातक हैं वो। शिवम दुबे को आपने चार करोड़ रुपए में रोका हुआ है, लेकिन साल अगर शिवम दुबे का अगर हम परफॉर्मेंस की बात करें तो खासकर जब वो चेन्नई में आए तो उनका एक जो रिवैम्प वर्जन था वो हमको देखने को मिला। लेकिन आप ये देखिए कि 2023 और 2024 में वो बड़ा अच्छा खेलते हैं, लेकिन फिर जब ये शिवम दुबे इंडियन स्क्वाड में जाते हैं या वर्ल्ड कप में जाते हैं तो वो परफॉर्मेंस हमें देखने को नहीं मिलता। तो ये एक चीज़ ज़रूर है जो मैं शायद सवाल ये इस बात का Gantavya से भी पूछना चाहूँगा कि जब शिवम दुबे चेन्नई में रहते हैं तो उनका एक अलग वर्जन नज़र आता है, लेकिन क्या शिवम दुबे किसी और टीम में होते हैं, सपोज कि अगर चेन्नई उनको रिटेन नहीं करती तो क्या हमको वही शिवम दुबे नज़र आते हैं? क्योंकि हमने आरसीबी के खिलाफ, आरसीबी के साथ भी उनको देखा हुआ है।
आई थिंक uh, ऐसी बात नहीं है कि शिवम दुबे इंडिया के लिए परफॉर्म नहीं करते हैं। जब वो वर्ल्ड कप के पहले दो तीन स्क्वाड्स में पिक हुए थे, चाहे वो आयरलैंड के अगेंस्ट था, चाहे वो आई थिंक अफगानिस्तान के अगेंस्ट था, ये जो दो तीन बायलैटरल सीरीज थे उन्होंने उसमें काफ़ी अच्छा किया था। आई थिंक उनके साथ बस बदकिस्मती ये हुई कि पिछले सीजन में टुवर्ड्स द एंड उन्होंने फॉर्म खो दिया और उसके तुरंत बाद वर्ल्ड कप था, वो फॉर्म कभी वो उठा नहीं पाए, तो इसके वजह से उनकी थोड़ी रेपुटेशन बन गई कि वो रिलायबल टाइम पे परफॉर्म नहीं कर पाए। लेकिन आप ये समझिए कि चेपॉक का जो सरफेस है वो one of the trickiest surfaces है पूरे IPL में, और उसमें हर बैटर खोल के छक्के नहीं मार सकता है। और शिवम दुबे के आप अगर 2023 के नंबर देखें तो उनका 177 का स्ट्राइक रेट था पूरे IPL में अगेंस्ट स्पिन, जो कि थर्ड बेस्ट था। आ, तो हालांकि लास्ट सीजन खराब रहा, उनकी जो पोटेंशियल है और उनकी जो सूटेबिलिटी है चेन्नई के लिए वो सेकंड टू नन है। तो आई थिंक वो डिसीजन के साथ मैं तो सहमति रखता हूँ।
हाँ और और वर्ल्ड कप फाइनल में भी दो छक्के मारे थे यार। <laughs> मतलब जब बहुत रनों की एकदम अकाल पड़ गया था तब उन्होंने भी थोड़े रन तो दिए थे।
हम्म। और क्या शॉट्स थे वो, उनका बैट स्विंग इतना फ्री था। कुछ बोलते हैं उनको युवराज सिंह की याद दिलाते हैं वो तो।
हाँ पर
देखिए वो तो वो तो देखिए फैंस कंपैरिजन करते रहेंगे कि उनकी झलक दिखाई देती है बट युवराज सिंह खुद बोल चुके हैं शिवम दुबे खुद बोल चुके कि नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है। तो इस पर ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे बट मैं ये इस बात इसलिए कह रहा था कि अगर आप देखें कि अगर आप रचिन रविंद्र जो मेरे ख्याल से 1.80 करोड़ में आए थे चेन्नई के पास तो मतलब वो वो मुझे अभी भी लगता है कि वो एक बेटर ऑप्शन है। और वो अगर आप उनको थोड़ा सा अगर ज़्यादा भी दे देते और रचिन रविंद्र के साथ आप ये भी देखो कि वो एक लेफ़्ट आर्म स्पिनर भी हैं, कल जाके वो जडेजा को भी रिप्लेस कर सकते हैं। और साथ में जो जिस प्रकार की काबिलियत उनकी, वो कहीं ना कहीं थोड़ी जो आपकी ब्रांड वैल्यू है उसको भी बढ़ाने का काम करते। तो मेरा सिर्फ़ ये मानना था कि शिवम दुबे की जगह आप देख सकते थे रचिन रविंद्र को भी।
बट वो दरवाजा अभी बंद थोड़ी हुआ है Anupam, उनके पास उन्होंने चार कैप प्लेयर्स को रिटेन किया है तो उनके पास अभी भी एक आरटीएम बचा है। और मेरे हिसाब से तो ये अगेन सीएसके ही हमेशा ही ऐसे काम करती है। उन्होंने देखा, मेरे हिसाब से रिटेंशन के पहले सबसे बड़ा क्वेश्चन था डेवन कॉनवे वर्सेस रचिन रविंद्र, और अभी एक आरटीएम छोड़ के उन्होंने उन अपने आप को ये फ्लेक्सिबिलिटी दी है कि ऑक्शन में जो भी प्लेयर हमारे बजट के बाहर जाएगा उसको हम नहीं लेंगे और हम दूसरे वाले को पिक कर सकते हैं।
ओ।
अगर आप रचिन के नंबर देखें वैसे उनका टी ट्वेंटीज में एवरेज पंद्रह है, टी ट्वेंटी आईज में एवरेज सोलह है। लास्ट सीजन उन्होंने दो तीन फिनोमिनल रैपिड कैमियोज खेले टॉप ऑफ द ऑर्डर में ओपनिंग में आके, बट कंसिस्टेंसी नहीं रही। सीजन के एंड में उनकी वही बाईस की एवरेज थी कुछ। तो
नहीं Gantavya मुझे लगता है ये बातें ठीक हैं आपकी, आप स्टैट पर जा रहे हैं, बट मुझे लगता है रचिन रविंद्र के साथ आपको ये नज़रअंदाज करना पड़ेगा, क्योंकि आपको ये भी देखना पड़ेगा कि उन्होंने वर्ल्ड कप में कैसा खेला, उन्होंने इंडिया में आकर स्पिनर्स को कैसा खेला, और उनका ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है उसको आप आप, आप बॉयकॉट नहीं कर सकते, आप उसको नज़रअंदाज नहीं कर सकते।
वो मैं इसलिए बस नज़रअंदाज कर रहा हूँ अभी के लिए क्योंकि वो ओडीआई और टेस्ट में हुए। टी ट्वेंटी में खेलना एक अलग बॉल गेम है। रचिन का हमने जैसे लास्ट सीजन देखा, वो आके ओडीआई और टेस्ट में तो वो नहीं करते कि आते छक्के उड़ाते। टी ट्वेंटी में उनको लगा कि उनको यही प्लेइंग स्टाइल अडॉप्ट करने की नीड है और इस चक्कर में उन्होंने बहुत बार चीपली भी विकेट दिया अपना।
जी।
तो उनको as a T twenty batter mature होने की नीड है। टैलेंट पोटेंशियल की कोई भी डाउट नहीं है, उनकी स्पिन के अगेंस्ट स्किल्स की कोई डाउट नहीं है। और मैं इसलिए कह रहा हूँ कि वो दरवाज़ा अभी भी खुला है। अगर रचिन रविंद्र के लिए ज़्यादा लोग बिड नहीं करते हैं और सीएसके के क्योंकि पैंसठ करोड़ ही पर्स है, तो अगर उनके पास ऑप्शन रहा सस्ते में खरीदने का तो आई थिंक रचिन रविंद्र वापसी कर सकते हैं येलो में।
क्या क्या रेटिंग देंगे? रेटिंग क्या देंगे?
रेटिंग अगेन 8.5 क्योंकि उन्होंने पाँच प्लेयर्स में एक six hitter spinner death bowler opener wicket keeper batter run aggregator सब सब ले लिया है। तो आई थिंक नाइन दूँगा मैं इनफैक्ट कोई खामी नहीं रही है मेरे हिसाब से।
मैं मैं फ़िलहाल चेन्नई की जो रिटेंशन है बहुत अच्छी है बट मैं फिर भी अभी उनको आठ ही पॉइंट देना चाहूँगा क्योंकि अभी जो पर्स बचा हुआ है उसके हिसाब से आपके भी काफ़ी स्लॉट्स खाली हैं। चाहे वो मुझे लगता है कि ओपनिंग का स्लॉट हो, आपको विकेट कीपर बैट्समैन भी चाहिए, उसके अलावा आपको नीचे बॉलर्स भी लेकर आना है, तो अभी काफ़ी चीज़ें खाली पड़ी हुई हैं जिसको भी भरना है वो ऑक्शन में हम देखेंगे। और हमें ये भी मालूम है कि जो चेन्नई की टीम है वो ऑक्शन में एस करती है, कमाल करती है, और ये वो टीम है जो ओल्ड मीडियोकर जो प्लेयर होते हैं उनको स्टारडस्ट पे कैसे तब्दील करना है ये भी ये भली भांति जानती है। तो मेरे हिसाब से फिलहाल मैं आठ पॉइंट दे रहा हूँ। अब नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं जो कि है कि चेन्नई की नज़र कौन कौन से प्लेयर्स पे होगी और इस पर हम बजट को ध्यान रखेंगे। मेरे ख्याल से पचपन करोड़ रुपए का बजट बचा हुआ है इनके पास, जिसके जो पर्स बचा हुआ है जिसके छप्पन करोड़ का, सिक्सटी फाइव का, माफ़ कीजिएगा, सिक्सटी फाइव करोड़ का पर्स बचा हुआ है।
छप्पन करोड़ का। Sixty five sixty five sorry पैसे।
अब Amit, आपके हिसाब से कौन से प्लेयर्स को टारगेट करना चाहेगी चेन्नई? मुझे लगता है कि इनका एक, एक तो ऊपर ओपनिंग स्लॉट खाली है, फिर अगर आप मिडल ओवर में आते हैं, मिडल ऑर्डर में आते हैं तो वहाँ पर, आ, वहाँ पर भी शिवम दुबे हैं आपके पास, रविंद्र जडेजा, बट वो थोड़ा नीचे खेलते हैं। शिवम दुबे को तो आप ऊपर नीचे फ्लेक्सिबली फ्लेक्सिबली ऊपर नीचे आप कर सकते हो, बट अभी भी काफ़ी स्लॉट्स खाली हैं। तो आपके हिसाब से कौन से प्लेयर्स हो सकते हैं उनके टारगेट?
बिल्कुल, आपको देखिए आप number two number three number four बनाना है। फाइव सिक्स सेवन में धोनी, जडेजा और दुबे है, तो middle order is largely sorted. तो टॉप ऑर्डर आपको बल्लेबाज चाहिए और टॉप ऑर्डर में एक नाम जो ज़रूर चेन्नई कोशिश करेगी now that he is back in the auction pool is Faf du Plessis. Ruturaj के साथ बहुत अच्छा उनका इक्वेशन भी रहा है, दोनों ने मिलकर 600 से ज़्यादा रन बनाए थे 2021 वाले सीजन में जितना मुझे याद है। और again Faf du Plessis, but it's quite possible that if it is Faf du Plessis, they go for Rachin Ravindra. If they do not go for Faf du Plessis, they might go for Devon Conway. So I don't see both Faf and Devon Conway coming together.
I think Devon Conway उनके लिस्ट पे टॉप पे रहेगा क्योंकि लास्ट ईयर वो इंजरी के बाद नहीं खेल पाया और उनका टी ट्वेंटी आईज में परफॉर्मेंस थोड़ा ख़राब था तो क्वेश्चंस उठे। बट एम एल सी जो कि यूएसए की फ्रेंचाइजी टूर्नामेंट है, वहाँ पे वो टेक्सास सुपर किंग्स के लिए खेलते हैं जो चेन्नई और उनका सेम ओनर है, और वहाँ पे उन्होंने 42 प्लस एवरेज के साथ 500 प्लस रन्स बनाए हैं। तो आई थिंक वो एक ट्रायल जैसा था डेवन कॉनवे को टेस्ट करने के लिए एंड वो फ्लाइंग कलर से पास हुए हैं, तो उन्होंने अपने आप को टॉप डिमांड में एस्टैब्लिश कर लिया होगा सीएसके में।
For Texas I think Texas के लिए तो highest score was Faf du Plessis this time चार सौ साढ़े चार सौ रन बनाए उन्होंने।
and हाँ हाँ उनका भी अच्छा हुआ था but I think Devon Conway cheaper option रहेगा। एंड डेवन कॉनवे ने भी 500 प्लस रन्स बनाए थे।
इस सीज़न में तो नहीं बनाए थे।
तो फैफ क्योंकि एक captaincy sorry
Not in this season. This season it was Faf du Plessis followed by Steve Smith and Travis Head with 336 runs. He's been good for uh, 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 क्या बोलते हैं?
ओके मे बी पिछले सीज़न की बात कर रहा हूँ मैं।
या पिछले सीज़न में।
But either way I think Faf du Plessis क्योंकि एक कैप्टेंसी ऑप्शन भी है और पाँच टीम्स के पास कैप्टन नहीं है इस इस वक्त तो मे बी कुछ टीम्स उनको captain as a captain target करके उनका प्राइस इन्फ्लेट कर सकती है। तो Devon Conway would be a cheaper option and हम जानते हैं सी एस के लॉयल्टी जैसे फैक्टर्स को बहुत बहुत ध्यान में रखती है तो
और जी बिल्कुल, क्योंकि अभी देखिए विकेट कीपर बल्लेबाज तो आपको चाहिए ही चाहिए, डेवॉन कॉनवे नहीं है। बात ये हो रही है कि चेन्नई की टीम जो है वो पंत को ले सकती, वो पंत को ले सकती है, क्योंकि आप देखिए कि ये आई थिंक सुरेश रैना ने भी कहा था कि एक आपको नया प्लेयर जो है येलो जर्सी में दिखाई देगा, बट मुझे लगता है कि वो प्लेयर कोई नहीं, महेंद्र सिंह धोनी है। क्योंकि अगर मैं पंत की बात करूँ तो इस बार तो भाई वो अपने प्राइम पे हैं, वो 20-25 करोड़ से नीचे नहीं जाने वाले हैं। तो आप अगर ये सोच के बैठे हो, जितने भी हमारे फैंस हैं, ऑडियंस हैं, कि ऋषभ पंत इस टीम में आते हैं और वो विकेट कीपर के तौर पे आएँगे, तो आप ये भी समझिए कि पर से कितना बड़ा अमाउंट जा रहा है जो शायद चेन्नई अफोर्ड नहीं कर पाएगी। दूसरी बात यह कि अगर ऋतुराज गायकवाड़ को आप अगर आप 18 करोड़ रुपए देकर रिटेन कर रहे हो, आपने दो प्लेयर रिटेन किए हैं जिसमें रविंद्र जडेजा भी हैं, ऋतुराज गायकवाड़ भी हैं, तो आप ये भी मैसेज दे रहे हो कि आप अपने उसी कैप्टन के साथ कंटिन्यू कर रहे हैं। तो पंत अगर आते हैं और एक ऐसे प्लेयर के अंडर में खेलते हैं जो अभी इंडियन स्क्वाड का हिस्सा नहीं बन पा रहा है, तो उनकी कैप्टनसी के अंदर खेलना मुझे नहीं लगता कि उनको ये बात हजम भी होगी। तो यहाँ पे चांसेस या प्रोबेबिलिटी बहुत कम हो जाती है। गंतव्य
आई थिंक वो ज़ीरो ही कहूँगा क्योंकि ना तो पंत कैप्टनसी के बिना सेटल करेंगे, ना तो सी एस को उनको अफोर्ड कर सकती है। आई थिंक इकलौता एक जो कैप्टन जो छोटा है जो अभी सी एस के अफोर्ड कर सकती है वो फाफ ही है क्योंकि आई डोंट थिंक फाफ की स्ट्रॉन्ग डिमांड रहेगी कोई कैप्टनसी के लिए। आ, वो कंफर्टेबल रहेंगे खेलना इवन एज अ प्लेयर उसके अलावा चाहे Shreyas Iyer K L Rahul Rishabh Pant I think zero chances है इनमें से किसी का भी।
तो मतलब अगर हम ये कहें, अगर हम ये कहें कि Faf du Plessis opening slot में अगर आप देख लो और साथ में अगर आप डेवॉन कॉनवे को लेकर आते हो राइट टू मैच के थ्रू पे थ्रू, तो वो एक अच्छी डील हो सकती है चेन्नई के लिए यहाँ पर।
जैसे कि Amit ने बोला या तो रचिन और फाफ आएँगे क्योंकि रचिन मिडिल ऑर्डर में भी स्लॉट इन कर सकते हैं आप या फिर डेवन कॉनवे आएँगे क्योंकि आप दो ओपनिंग बैट्समैन को ले आएँगे और फिर शिवम दुबे जो यूजुअली नंबर थ्री में खेलते हैं तो ऐसे मैसअप करने का कोई फ़ायदा नहीं है। अगर आप पैसे खर्च कर ही रहे हैं तो प्लेयर्स का सही से यूटिलाइज भी करें।
जी, और कोई गेंदबाज जो आपकी नज़र में हो Amit?
रविचंद्रन अश्विन।
I think it's very likely that
अरे ये ये वही नाम लेता है जो मेरे ज़ुबान
हाँ
अभी तक कैसे नहीं आया
पर होता है, पता नहीं क्या चक्कर है।
और ये तो सबके ज़ुबान पर है।
नाम, मैं वही सोच रहा था।
I think Chennai wants it I think the whole of Chennai would want to see Ravichandran Ashwin.
और आई थिंक उन्होंने भी कहा है कि वो उसी टीम में जाना चाहेंगे जिनके साथ उन्होंने अपने करियर की शुरुआत की थी IPL की।
बिल्कुल बिल्कुल। और खूबसूरत कहानी रही है रविचंद्रन अश्विन की। मतलब टेस्ट cricket में 500 विकेट जिसने लिए है उसकी कहानी जो शुरू होती है वो सोचिए टी ट्वेंटी से शुरू होती है। सबने पंद्रह सोलह साल पहले सोचा था कि सिर्फ़ टी ट्वेंटी बॉलर है। पर वही ms dhoni ने उन पर भरोसा दिखाया और आज जहाँ तक पहुँचे उसमें बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है ms dhoni और चेन्नई मैनेजमेंट का। हालाँकि 2016 में वो फिर पुणे गए और फिर वहाँ से वापस चेन्नई नहीं आए। तो बट मुझे लगता है अब अब शायद जो भी मामले थे वो सेटल हो गए होंगे and anyone anyone would want to play under M S I mean although this time M S won't be the captain but yeah जिस तरह से अभी डेल स्टेन का भी एक बहुत इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट आया है कि वो चाहते थे कि चेन्नई उन्हें पिक करे तो कोई भी चैंपियन बॉलर और खासकर कि Ashwin with such a strong connection to Chennai cricket He's a legend. He's an absolute legend, not only for India, but especially for what he has done to, you know, put the name of Chennai on the map of the world. So I think it's, and again, we have seen in the previous auctions कि उनके लिए इतनी ज़्यादा बिडिंग जाती नहीं है. Uh, Rajasthan also bought him for fairly cheaply, and plus now he's 38, so it's not that he has too many years left in his, uh, you know, playing career.
देखिए चेन्नई के लिए ये मैटर तो नहीं करता है, वो अड़तीस के हो छत्तीस के हो, चेन्नई एक ऐसी टीम है जिसके लिए मैटर ही नहीं करता।
बिल्कुल, एग्जैक्टली मैं करेक्ट, तो वही बोल रहा हूँ कि इसीलिए उन उन वो ऐसा यंग लुक्रेटिव नाम नहीं है बाकी फ्रेंचाइजीज के लिए कि बहुत सारी बिडिंग हो। तो मेरे हिसाब से यहाँ पर Chennai definitely has him in their plans and it would be lovely to see honestly to see Ravi Ashwin in yellow.
बिल्कुल, मैं मैं भी एक बात यहाँ पर ऐड करना चाहूँगा कि अगर आप रविचंद्र अश्विन की बात करें तो वो एक ऐसा प्लेयर है जो चेन्नई की पिच का चप्पा चप्पा जानता है और साथ ही में वो फैन के फेवरेट्स भी है जब वहाँ पर वो होते हैं। और सिर्फ यही नहीं है, अब अगर आप उनकी बैटिंग को देखें तो उनका जो अप्रोच है वो काफ़ी चेंज हुआ और मुझे लगता है उन्होंने एक तरीके से अपने आप को री इन्वेंट किया है। जब मैं बात करता हूँ टीएनपीएल की जो 2024 का हुआ था, उसमें उन्होंने बतौर कप्तान तो अपनी टीम को जिताया ही, बट मुझे ये भी ध्यान है कि उन्होंने तीन हाफ सेंचुरीज भी लगाई थी। तो एक ऐसा, हाँ, as a T twenty format में, और शायद फाइनल के मैच में वो प्लेयर ऑफ द मैच भी रहे।
बतौर ओपनर।
तो यार ऐसा कॉम्बो पैकेज आप क्यों मिस करना चाहेंगे, और खासकर चेन्नई में वो प्लेयर क्यों नहीं जाना चाहेगा, या फिर चेन्नई उस प्लेयर को वापस से अपने घर पे क्यों नहीं बुलाना चाहेगी जिसके साथ उस प्लेयर ने अपने करियर की शुरुआत की थी।
और एक फैक्टर यहाँ पर ये भी है बिफोर Gantavya says anything कि <clears throat> मुझे लगता है Ashwin because of his understanding of Chennai cricket and Tamil Nadu cricket in general He would be very well placed to spend maybe two years, three years at Chennai and then quickly move into a coaching position.
और एक नाम है।
जैसे लक्ष्मीपति बालाजी भी बहुत टाइम तक चेन्नई के साथ कोच रहे थे।
कोचिंग या
तो जो उनका एक्सपर्टीज है, जो उनका नॉलेज है of local systems, I think that can be very well utilized by Chennai if, if they get him as a player this time around.
और उनकी जो वो वो हम अगंतुक हम वो जो देखते हैं कि जो उनकी खुद की स्टोरीज आती हैं, अगर चेन्नई को अगर अपना सोशल मीडिया भी अच्छे से हैंडल करवाना होगा तो मुझे लगता है रविचंद्र अश्विन का वो एक जो टैलेंट है वो अब सारे लोग देख रहे हैं यूट्यूब पे और बाकी चैनल्स पर कि किस तरीके से वो बेबाक होकर अपनी बातें रखते हैं। तो सोशल मीडिया के भी इंगेजमेंट के लिए भी वो बहुत अच्छा एक सोर्स हो सकते हैं चेन्नई के लिए।
हाँ आई मीन चेन्नई में अश्विन जितना बड़ा ब्रांड है नहीं तो अश्विन और धोनी उनके दो सबसे बड़े ब्रांड है तो जब वो एक साथ आ जाए तो उससे बढ़िया बात ही क्या है। बट मैं और एक नाम प्रपोज करना चाहूँगा कि यार मार्कस स्टोइनिस का हमने जैसे वो नंबर थ्री स्पॉट की बात करी मैं इनका नाम नहीं लेने वाला था क्योंकि मैं श्योर नहीं था बजट अलाउ करेगा क्या और आई थिंक एलएसजी भी इनको राइट टू मैच करना पाए करना चाहेगी। बट वो परफेक्ट फिट है चेन्नई के लिए क्योंकि लास्ट ईयर उन्होंने 124 रन की जो पारी खेली थी चेपॉक में वो आई थिंक हम सबको याद है। एकाना जो कि I think one of the few pitches IPL में जो स्पिन फ्रेंडली और थोड़ी चेपॉक को रिजेंबल करती है वहाँ पे उनकी इकोनॉमी 7.6 जैसी है कुछ और बहुत इफेक्टिव रहे वो वहाँ पे। उन, वो एक रिलायबल रन एग्रीगेटर भी रहे हैं साढ़े तीन सौ से ऊपर रन मारे पिछले दोनों सीजन में और डेढ़ सौ की स्ट्राइक रेट भी रही है। तो आई थिंक एकदम परफेक्ट फिट रहेंगे स्टोइनिस सी एस के में बट वही है बजट अलाउ करेगा कि नहीं। और एक प्लेयर जो मैं हम अभी तक बात नहीं किए हैं जो सी एस के के थे वो है तुषार देशपांडे। आप लोग को क्या लगता है? और एक नाम है इनफैक्ट दीपक चहर और तुषार देशपांडे दो
दीपक चहर हैं, तुषार देश पांडे हैं, बिल्कुल।
Yes, I would I would actually talk more about Deepak Chahar क्योंकि uh, बहुत क्लोज है ms dhoni से,
क्योंकि ये दोनों सी एस के के
बहुत
बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्शन
राइट एग्जैक्टली
स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है उनका धोनी के साथ, बिल्कुल।
है ms dhoni. एंड आई थिंक जो हमने देखा भी है, it's almost like ms dhoni can bring the best out of you know like bowlers like Shardul Thakur, Deepak Chahar.
hmm
They might not be the most threatening of names, but when ms dhoni is captaining them, you know that they would do their job properly.
but Injuries के बाद आपको
देखिए वो कहते हैं ना कि हीरे की पहचान जो है जौहरी जानता है, और वही काम वही किरदार महेंद्र सिंह धोनी करते आ रहे हैं। उनके अंडर में जब भी कोई यंग टैलेंट जाता है तो उसको निखारना कैसे है और फिर उसकी टीम इंडिया में एंट्री कैसे होती है, हमने कई मर्तबा देखा है इसी फ्रेंचाइजी से होते हुए। तो ये जितने भी प्लेयर्स हैं, मेरे ख्याल से दीपक चहर की अगर हम बात करें तो उनका तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है, जो केमिस्ट्री हमने देखी है और जिस तरीके से वो यूटिलाइज करते हैं वो वो काबिल तारीफ़ है, वो टेरिफिक है, मतलब उसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। तो शायद हो सकता है कि दीपक चहर को भी हम एक बार वापस से येलो जर्सी में देखें और उस बट उसके अलावा
बट इंजरीज आई थिंक कितने रहे हैं तो आई थिंक फास्ट बॉलर का सबसे बड़ा डेंजर रिस्क इंजरी रहता है और वो लास्ट दो सीजन्स में कोई भी कंप्लीट सीजन नहीं खेले तो that is the
जी। तो फिर, लेकिन बट फिलहाल वो रणजी रणजी खेल रहे हैं अभी, वो अभी रणजी खेल रहे हैं तो उसका मतलब अभी फिलहाल फिट है वो।
But six months is too long a time to trust Deepak Chahar.
वही देखा जाएगा I think हो सकता है इसके वजह से बाकी टीम्स भी बिड नहीं करें।
<laughs>
Yes. <laughs> नहीं, बट क्या क्या मुस्तफिजुर रहमान उनकी वापसी हो सकती है? क्योंकि वो जिस प्रकार का वेरिएशन लेके आते हैं टी ट्वेंटी cricket में, उनके जो off back of the hand जो बॉल मूव करती हैं, मतलब उसको देखते हुए वो he is an asset for this format. क्या उनकी वापसी हम सोच सकते हैं?
उसी के साथ साथ मैं सेम ब्रेथ में हर्षल पटेल का नाम लेना चाहूँगा। दो आई थिंक दो यूनिक प्लेयर्स है अभी वर्ल्ड cricket में जो इस लेवल पे fast off cutters, fast leg cutters फेंक पाते हैं, और चेन्नई के सरफेस में मुस्तफिजुर ने दिखाई दिया वो कितने इफेक्टिव रह सकते हैं।
हम्म।
अगेन हर्षल हो सकता है महंगे में बिके, बट आपने बहुत सही पिक किया मुस्तफिजुर का नाम। उनकी एज भी हो रही है, वो बांग्लादेश के लिए भी अब हर मैच नहीं खेल रहे, तो उनकी हाइप भी अब कम हो गई है। और ये सीएसके का फेवरेट जॉनर ऑफ प्लेयर्स है जो एजिंग है, जिनकी हाइप कम हो रही है और जिनको एक सेकेंड विंड की ज़रूरत है।
हाँ। जी बिल्कुल, तो इसी के साथ इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करेंगे और उम्मीद करते हैं कि आपको जो हमारा ये डिस्कशन है वो पसंद आया होगा। लेकिन इन दोनों बड़ी टीमों को लेकर आपके क्या प्रेडिक्शंस है, कौन से प्लेयर्स इनके टारगेट पे होंगे, हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। और क्या आपका कोई सजेशन है तो वो भी ज़रूर कमेंट में डाल दीजिएगा। हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, दो नई टीमों के साथ। तब तक हम सभी को दे इजाज़त।